आज के वीडियो में हम बात करेंगे VPN के बारे में, तो हो सकता है आपने अपसे पहले ये शब्द सुना होगा VPN, तो आज मैं आपको बताऊँगा VPN क्या होता है और कैसे आपके लिए जरूरी है आपको यूज करने के क्या क्या फायदे होने वाले हैं, साथ ही कुछ ऐसी एप् पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले वीडियो भी आपको इसी तरह से मिलते रहें तो अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि VPN होता गया, तो देखो सबसे पहले मैं आपको इसकी फुल फॉर्म बता देना चाहता हूँ, उससे आपको काफी हद तक एक आईडिया लग जाएगा, तो इसका फुल फॉर्म होता है अब अगर वर्च्वल प्राइवेट नेटवर्क, अब अगर वर्च्वल के मीनिंग की बात करें तो मतलब मैंने गूगल किया, तो आभासी है, तो आभासी तो आप नहीं जाना चाहोगे, अब वर्च्वल आपको ऐसे समझाता हूँ, आपने देखा होगा, आपके आपका हाँ, आप उसको आपके ATM में तो नहीं लगा सकते हो, लेकिन बागी सारे काम, ओनलाइन, ट्रांजक्शन वगेरा, वो सब आप उससे कर सकते हो, तो वैसे ही वर्च्वल चीज काम करती है, मतलब वास्तविक्ता में आपके पास कोई चीज नहीं होती है, लेकिन वो एक्जि यूज कर रहे हो, एटल यूज कर रहे हो, या फिर कोई भी वाई-फाई वगेरा यूज कर रहे हो, तो जिसके थुरू आपका इंटरनेट आप तक पहुंचाया जा रहा है, उसे कहते हैं इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, वो आपको ट्रैक कर सकता है कि किस समय आप क् प्रोपर एडरस है, वैसे ही आपका जो मोबाईल होता है, या फिर आपका जो कम्प्यूटर होता है, उसका भी एक प्रोपर एडरस होता है, जिसे कहते हैं IP एडरस, तो ये IP एडरस के थुरू आपको कोई भी ट्रैक कर सकता है कि exact आपकी लोकेशन क्या है, या फिर आप अ या computer वगेरा पर क्या भी browse कर रहे हो तो इस चीज़ को छुपाने के लिए अपनी एक digital identity आप लोग create कर लेते हो जो आपकी location आपकी real location से अलग कहीं पर बना देती है मतलब अभी आप इंडिया में हो तो आप उसको Singapore सेट कर सकते हो अमेरिका सेट कर सकते हो या फिर कोई भी other country में आप उसको सेट कर सकते हो तो यह तो मैंने आपको बता दिया के VPN क्या होता है कैसे थोड़ा सा काम करता है अब बात कर लेते हैं कि VPN आपको क्यों यूज करना चाह तो नहीं है कि सिर्फ आप ही internet browse कर रहे हो वहां पर और भी लोग हो सकते हैं जो internet चला रहे होंगे तो वहां पर आप अपने आपको उन सबसे अलग दिखाने के लिए अपनी identity छुपाने के लिए कि यहां पर इस नाम का मतलब इस IP address का कोई device है जो हमारे internet को use कर रहा है आप VPN का इस्तेमाल कर सकते हो VPN आपके connection को secure कर देगा encrypt कर देगा जिसकी मदद से आपकी location थोड़ी सी change हो जाएगी virtually तो आपको कोई track नहीं कर पाएगा कि actually आप यहां पर internet use कर रहे हो और आप क्या browse कर रहे हो उस पर क्या कुछ देख रहे हो क्या कुछ चला रहे हो वह भी वह न आपको बता है वो आप hide कर सकते हो इसके अलावा अगर आप कोई public network पर internet browse कर रहे हो तो वहां पर आप अपने आपको secure encrypted रख सकते हो ताकि कोई आपको track ना कर पाए और एक चीज़ आप यह कर सकते हो कि आपकी जो websites कुछ ऐसी होती है जो आपकी country में access नहीं होती है मतलब मान लोग कोई particular website है वो अमेरिका के लिए बनाएगी है और वो अमेरिका में ही चलती है लेकिन आपको उसको चलाना है तो आप क्या करोगे simply VPN लोगे उसके through आप जो अमेरिका का server है उसके आप connect हो जाओगे और technically आप जो आप internet browse कर रहे हो वो अमेरिका में कर रहे हो तो आपकी जो वो website होगे अमेरिका वाली वो आपके phone पे या फिर आपके tablet computer जिस पे आप browse कर रहे हो वहाँ पे खुल जाएगी क्योंकि आपकी location अमेरिका पहुच गई है ना कि इंडिया में आप उसको browse कर रहे हो इसके अलावा अगर बात करें बहुत से लोग Netflix वगएर भी देखना पसंद करते हैं तो Netflix पे भी बहुत सारा content ऐसा होता है जो दूसरे countries का होता है हमारे country में available नहीं होता for example मानलोब की बार चलो हम UK का example ले लेते हैं तो UK में कुछ ऐसी TV shows होंगे कुछ ऐसी series होंगी जो सिर्फ UK के लोगों तक सीमित है तो आप यहाँ पर UK की country का कोई VPN server अपने phone पे access कर सकते हो और उसके बाद में आप जो Netflix पे content था UK का वो भी आप देख सकते हो अब देखो मैंने आपको VPN के बारे में बताया आप इससे काफी सारी चीज़े access कर सकते हो इसका मतलब यह नहीं है कि जो government ने apps बैन की थी आप उनको चलाने लगो देखो भाई वो चीज़ इल्ली का लोगो कुछ लोग सोच रहे होंगे टिक टॉक के बारे में तो टिक टॉ तो यार मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा आप कितनी भी security में रहो चेर के लिए जैसे सवासेर होता है वैसे ही यहां पे हमारे जो intelligence अलग-अलग agencies हैं उनमें बहुत सारे ऐसे experts बैटे हुए हैं कि अगर आप कुछ crime कर रहे हो VPN लगा कर भी even आपने एक से जादा VPN की layers जादा बहतर रहेगा तो अब बात कर लेते हैं कुछ free VPN apps की जो आप अपने device पर यूज कर सकते हो अपने data को secure रखने के लिए तो सबसे पहले free VPN app जो आती है वो मेरा favorite है और मैं उसी को use करता हूँ as a free version तो यहाँ पे वो है browse act तो browse act आप इस्तमाल कर सकते हैं अपने आपको secure रखने के लिए अपने data को encrypted रखने के लिए अब बात कर लेते हैं paid VPNs की तो paid VPNs में क्या difference है पहले यह बता दू आपको speed जो होती है उसका थोड़ा सा फ़र अंदर आपको काफी सारे countries available हो जाते हैं वह आप आरम से use कर सकते हो तो फ्री के अंदर जो टॉप पे आता है वह आता है Express VPN इसको आप use कर सकते हो इसके अलावा आप यूज़ कर सकते हो सर्फ शार्क VPN ये भी एक अच्छा VPN है और इसके अलावा एक और जो VPN है काफी ज़दा कर सकते हो अगर आप कोई पेड़ी VPN सर्विस इस्तामाल करना चाहते हो तो दोस्तों बस यहीत आज के वीडियो में VPN के बारे में उम्मीद करता हो आपको चीज़े क्लियर हो गई होंगी आपको यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना आपके VPN के रिगार सब्सक्राइब करना बेल आइकन भी प्रेस करना ताकि मेरे आने वाले वीडियो इसी तरह से आपको रेगिलरली मिलते रहें मैं आपसे मिलता हूं आने वाले वीडियो में तब तक के लिए गुद बाए बाए